ओके गाइस, तो ये आज के दिन का दूसरा वीडियो है, आप टाइम देख लो। मैं आपको टाइम क्यों दिखा रहा हूँ, सबसे बड़ा सवाल तो ये आता है अगर आप चैनल को पहली बार देख रहे हो। मैंने बोला था यार कि आठ आठ बजे, सुबह आठ और शाम के आठ बजे दो वीडियोज आएंगे, बट अभी तो नौ चालीस हो चुका है एंड वीडियो आते आते I think दस सवा दस हो चुका होगा। तो वीडियो क्यों नहीं आया आठ बजे? तो गाइस कुछ काम था, मैं कुछ बाहर गया था थोड़ा सा, इसी वजह से और आने में लेट हो गया। सो, इसलिए वीडियो थोड़ा लेट है, बट कल से रेगुलर आएगा वीडियो, कोई भी टेंशन नहीं है। लेट होना चाहिए, मतलब देखो यार मेरा कॉन्सेप्ट क्लियर है, लेट हुआ कोई बात नहीं यार, ठीक है लेट लेट हुआ, बट यहाँ पे जो है वीडियो स्किप नहीं होना चाहिए, वीडियो मिस नहीं होना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि यार एक बार का वीडियो आया ही नहीं, क्योंकि गाइस काफ़ी दिनों से हमने वीडियो नहीं अपलोड किया था एंड अब जो है हमने स्टार्ट किया डबल डबल वीडियो अपलोड करना। सो जो भी है ये रीज़न था, मैंने आपको बता दिया एंड जो देखते हैं वीडियो को रेगुलरली वो रिलेट रिलेट भी कर पाएंगे। सॉरी, आज का पहला वीडियो हिंदुस्तान फूड्स, आप यहाँ पे देख सकते हो, इसका लिंक आ रहा होगा एंड इसके साथ ही गाइज वीडियो के एंड स्क्रीन में भी मैं आपका जो है इसका कार्ड प्रोवाइड कर दूंगा, सो वहाँ से भी आप देख सकते हो। आगे बढ़ते हैं, आज हम क्या करने वाले हैं, सबसे बड़ी बात Tata Consumer Products, क्या हम इसके बिजनेस के बारे में बात करेंगे? सो, नहीं, हम इसके बिजनेस के बारे में बात नहीं करने वाले हैं। हम इसके बिजनेस के बारे में बात नहीं करेंगे तो fundamentals के बारे में, तो यस fundamentals के बारे में हम थोड़ा सा बात करेंगे एंड बहुत ज़्यादा बातें आज होंगी टेक्निकल्स के ऊपर। एंड ऐसा क्यों बिजनेस के बारे में क्यों बात नहीं करेंगे, क्योंकि गाइज ऑलरेडी मैंने इसके ऊपर दो वीडियोस बना रखी है, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। <clears throat> Sorry, okay so यहाँ पे देखो पहला वीडियो, ठीक है, एक महीने पहले अपलोड हुआ था ये वीडियो। इस वीडियो का लिंक आई बटन पे आपको मिल जाएगा। एंड इसके साथ ही गाइस एक और वीडियो है, जस्ट अ सेकेंड, ओके ये रहा। तो ये एक और वीडियो, इसका लिंक आपको कहाँ मिलेगा, आई बटन पे मिल जाएगा। सो, इन दोनों वीडियोस को आप चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। फंडामेंटल टेक्निकल एनालिसिस पूरा डिटेल में, मतलब ये बारह मिनट का वीडियो है एंड ये जो ऊपर वाला वीडियो था ये ये जो है बत्तीस मिनट का वीडियो है, बहुत डिटेल में इसके बिजनेस को एनालाइज किया हुआ है एंड आप ज़रूर से देखना। ओके सो ये जो छोटा लेंथ वाला वीडियो है, ये वाला वीडियो, इसमें I think fundamentals and technicals he discuss हुए हैं। बिजनेस जो है उसके लिए आपको इस वीडियो को देखना होगा। ये देखो बत्तीस मिनट का वीडियो है, अब ज़रूर से देखना इस वीडियो को। बाकी यहाँ पे जो है गाइस मैं फंडामेंटल में क्या बात करूंगा, तो सारी बात मैंने कर रखी है फंडामेंटल में, बैलेंस शीट कैसा है और इन्वेस्टर ये सब कैसा है, बाकी प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट कैसा है, सब कुछ बात किया हुआ है। लेकिन मार्च 2023 ये वाला क्वार्टर नहीं आया था, तो इसी वजह से इसका बात नहीं हुआ है। बाकी यहाँ पे जो है हम देख लेते हैं कि ये क्वार्टर कैसा है, मार्च 2023 का जो ये क्वार्टर है ये कैसा है आखिर। तो हम इसे कंपेयर करने वाले हैं एक साल पहले मार्च 22 से। तो यहाँ पे जो है हम इसे ईयर ऑन ईयर कंपेयर करेंगे। सबसे पहली चीज सेल्स, तो यहाँ पे 3100 था, फिर 3600 हो गया, सेल्स में अच्छा खासा ग्रोथ है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 444 का ऑपरेटिंग प्रॉफिट 512 का हो गया, मार्जिन जो है सेम है।
अगर बात करें प्रॉफिट बिफोर टैक्स के बारे में तो 385 का प्रॉफिट बिफोर टैक्स यहाँ पे 450 का हो चुका है। एंड उसके साथ ही अगर हम बात करें नेट प्रॉफिट के बारे में तो नेट प्रॉफिट 239 का नेट प्रॉफिट 290 का हो चुका है। एंड ईपीएस भी देख सकते हो 2.36 का ईपीएस जो है 2.89 का हो चुका है। तो यहाँ पे जो है गाइस अच्छा खासा यहाँ पे आपको सब कुछ ग्रोथ होता हुआ दिख रहा है, मतलब ऐसा कोई भी जगह नहीं है जहाँ पे आपको ग्रोथ ना दिखी हो। अगर आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी कंपेयर करोगे तो यहाँ पे sales quarter on quarter wise भी इंक्रीज हुआ है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर का जो है मैं उतना महत्व नहीं देता हूँ, उतना इंपॉर्टेंस नहीं देता हूँ, क्योंकि गाइस क्वार्टर में कंपनी उतना अच्छा परफॉर्मेंस अपना नहीं दिखा सकती। कुछ कुछ क्वार्टर्स में दिखाती है वो अलग बात है, जैसे इस क्वार्टर में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाता है, बट हर क्वार्टर में ये चीज़ नहीं होता है, इसलिए guys quarter on quarter compare करना उतना आ, सही मुझे नहीं लगता है। बाकी अगर आप देखोगे तो क्वार्टरली वाइज भी आ, सब कुछ ठीक ही है। अब आप बोलोगे यार क्वार्टरली वाइज आप तो कह रहे हो रेवेन्यू ठीक है, लेकिन यहाँ पे तो क्वार्टरली वाइज घट चुका है। तो फिर से वही बात मैं कह रहा हूँ, क्वार्टर ऑन क्वार्टर कंपैरिजन में कुछ नहीं होता, घटना बढ़ना बढ़, बढ़ता है तो बहुत अच्छी बात है, घटता है तो कोई भी दिक्कत नहीं है। लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे क्या प्रॉब्लम हुआ। तो यहाँ पे देख लो अदर इनकम जो है 128 का था, जो कि घट करके 49 का हो गया, एंड इसी वजह से एंड इसी चीज़ की वजह से यहाँ पे जो है ये चीज़ घट गया। बाकी अगर आप देखोगे तो ये जो डेप्रिसिएशन है ये भी बढ़ गया, तो इसी वजह से ये घट गया। आ, तो यही रीज़न है। बाकी मैंने आपको बता दिया, लेकिन आ, मतलब क्वार्टर ऑन क्वार्टर का उतना वैल्यूएशन मतलब उतना इंपॉर्टेंस नहीं होता है। बाकी यही चीज़ मुझे डिस्कस करना था fundamentals में। बाकी सभी चीज़ें मैंने इस वीडियो में या फिर इसके पहले वाले वीडियो में, आप इसी को देखना, वन मंथ पहले का है तो ज़्यादा रिलेट कर पाओगे। तो आ, मैंने बताया हुआ है, बाकी आप चाहो तो दोनों वीडियोस को ही देख सकते हो। अब टेक्निकल के बारे में बात स्टार्ट करते हैं, क्योंकि हमने अराउंड चार मिनट पाँच मिनट बात कर लिया है fundamentals एंड ये सब चीज़ों के ऊपर। सबसे पहली चीज़, आप चार्ट को पूरा देखो, मैं चार्ट को थोड़ा जूम आउट कर दे रहा हूँ। ये देखो आप चार्ट को। अब चार्ट में मैंने लाइंस बनाए हुए हैं। अब यहाँ पे मैंने एक्स्ट्रा क्या बनाया हुआ है मैं आपको ये बता देता हूँ। सबसे पहली बात, मैंने इन दोनों लाइंस को एक्स्ट्रा बनाया हुआ है, मतलब ये जो वर्टिकल लाइंस है इन दोनों को, इसे एक्स्ट्रा बनाया हुआ है and in boxes and lines को एक्स्ट्रा बनाया हुआ है। आप बोलोगे यार बाकी पहले से बना हुआ था, तो यस बाकी जो है पहले से ही बना हुआ था। मैं आपको दिखाना भी चाहता हूँ। अगर मैं इस वीडियो को ओपन करता हूँ पॉज करके, इसे बंद कर देता है माइक को, एंड यहाँ पे आप देखोगे मैं क्वालिटी थोड़ा बढ़ा देता हूँ ताकि आपको सही से दिख जाए। जस्ट वेट अ सेकेंड, यहाँ पे क्वालिटी ज़्यादा बढ़, ओके सो आ चुका है ये। अब आप यहाँ पे देखो ये लाइंस एंड ये सब सब कुछ पहले से बना हुआ है। मैं आगे भी थोड़ा करके आपको दिखाता हूँ। ये देख सकते हो, ये देखो ये सब लाइंस, ये बॉक्स, ये सब कुछ पहले से बना हुआ था, सब कुछ। एंड मैंने आपको बताया भी था यहाँ पे, आप इस लाइन को अगर देखोगे, ये जो लाइन है, ये जो मैं वीडियो दिखा रहा हूँ, ये इस टाइम पे मैंने बनाया था, जो ये वाला लाइन देख रहे हो ना, ट्वेंटी सेवेंथ मार्च, इसी दिन को मैंने बनाया था ये वीडियो। एंड उसके बाद क्या हुआ, मैंने बताया था कि यहाँ से एक डबल बॉटम पैटर्न बन सकता है। आप वीडियो को देखना, आप समझ जाओगे।
और वही चीज़ हुआ भी। यहाँ पे अगर आप देखोगे यहाँ पे डबल बॉटम पैटर्न बन सकता है। बाकी मैंने आपको बताया था कि या फिर कप एंड हैंडल बनेगा तो डबल बॉटम बनेगा। तो क्या बना, डबल बॉटम पैटर्न बना एंड उसके बाद ये ऊपर ही गया एंड काफ़ी जल्दी ये ऊपर गया अगर आप देखोगे तो। <clears throat> तो अब मैं ये वीडियो क्यों बना रहा हूँ, तो यहाँ पे गाइज इस वीडियो बनाने का एक और रीज़न है, ये वाला वीडियो बनाने का। ये ऊपर तो चला गया, आपका कितना परसेंट मैं बता नहीं रहा, जस्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ। आप बोलोगे यार इतना परसेंट, अराउंड थर्टीन परसेंट तो हमारा हमारे हाथ से चला गया। या अगर यहाँ से देखो जहाँ से मैंने वीडियो बनाया था तो अराउंड थर्टीन पॉइंट कुछ भी कह लो, ठीक है, थर्टीन पॉइंट वन टू या वन जो भी है, थर्टीन परसेंट हमारे हाथ से निकल गया। अब तो यार कोई फ़ायदा नहीं है वैसे तो, मतलब अब क्या करें हम, मतलब यही सवाल आता है यार ऑब्वियसली, अब क्या करें। तो यहाँ पे गाइज मेरे हिसाब से फिर से पोजीशन बनाया जा सकता है और मैं अपने हिसाब से बता रहा हूँ, कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है, ठीक है। पोजीशन बनाया जा सकता है। आप पूछोगे यार कैसे, तो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहली चीज़ आप यहाँ पे देखो, आपको एक बहुत बड़ा कप एंड एक छोटा सा हैंडल दिखेगा, ठीक है। ये कप एंड हैंडल पैटर्न हो गया। तो सबसे पहली बात, कप एंड हैंडल पैटर्न क्या होता है, बुलिश, तो प्लस साइन आपने दे दिया। सेकंड चीज, अगर आप यहाँ देखो तो यहाँ पे क्या हो रहा है, 200 डेज का ईएमए और 50 डेज का ईएमए का क्रॉस ओवर हो रहा है। मतलब 200 डेज का ईएमए नीचे जा रहा है, 50 डेज का ईएमए ऊपर जा रहा है क्रॉस करके। तो ये जो होता है ये भी एक बुलिश साइन होता है। आप अगर यहाँ देखोगे, यहाँ पे जो है मैं नीचे आया था, ब्रेक इवन हुआ था, तो यहाँ पे देख लो जैसे ही 50 डेज का ईएमए नीचे आया, लगातार ये नीचे आता रहा, फिर यहाँ पे जैसे ऊपर जा रहा है तो उसके पहले ही काफी ये भाग चुका है। तो जो भी है ये भी एक प्लस पॉइंट होता है। एंड साथ में गाइस आप अगर देखोगे तो यहाँ पे कप एंड हैंडल पैटर्न का स्टॉप लॉस कहाँ लगता है, तो सबसे पहली बात तो ये ब्रेकआउट अभी तक हुआ नहीं है, ठीक है। तो मैं इस पोजीशन पे नहीं बना रहा कि मैं कोई टिप नहीं दे रहा यार, कोई रिकमेंडेशन नहीं है, इसी वजह से मैं एकदम एग्जैक्ट पे नहीं बनाता कि यार अब ब्रेकआउट हो चुका है, अब आप बाई कर लो, एकदम फ्री है, ये सब नहीं। मैंने आपको पहले ही बता दिया क्या हो सकता है, क्या होने वाला है। बाकी जो होता है उस हिसाब से आपको काम करना है, मैं काम नहीं करूंगा क्योंकि मैं रिकमेंडेशन नहीं दे रहा। तो यहाँ पे देख सकते हो, पहली बात कप एंड हैंडल पैटर्न का ब्रेकआउट नहीं हुआ है अभी तक। अगर कल ब्रेकआउट हो जाता है या एक कैंडल नीचे खुल जाता है मान लो, फिर दो तीन दिन बाद ऐसे ब्रेकआउट हो जाता है, तो फिर यहाँ पे एक कप एंड हैंडल पैटर्न के हिसाब से आप जो है ट्रेड ले सकते हो। बाकी वही बात, कोई रिकमेंडेशन नहीं है। एंड स्टॉप लॉस के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे अगर आप लॉन्ग के लिए जाना चाहते हो तो जा सकते हो, ठीक है, लॉन्ग के लिए कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप शॉर्ट टर्म में जाना चाहते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। और अगर मतलब जो, जो भी है। एंड यहाँ पे अगर आप देखोगे आज के दिन क्रॉसओवर हो चुका है। अगर मैं आपको दिखाऊं थोड़ा सा जूम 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 करके, ये देखो क्रॉस हो चुका है, ऑलरेडी हो चुका है। अब कल के दिन देखते हैं ये सस्टेन होता है या नहीं होता है, वो एक बात है। बाकी यहाँ पे जो है अगर आप बोलोगे कि रेजिस्टेंस कहाँ है ऊपर में, तो ये देखो ये जो ऊपर का रेड लाइन है, सॉरी ब्लैक लाइन है, ये एक रेजिस्टेंस एरिया है। एंड अगर मैं और जूम करता हूँ तो यहाँ पे, यहाँ पे एक लाइन बन सकता है, मैं बना ही देता हूँ एक second, alt plus H, okay. So ये देखो ये भी एक जो है रेजिस्टेंस का लाइन है। तो आप बोलोगे यार ऊपर में तो रेजिस्टेंस है, तो कोई दिक्कत नहीं है, कंपनी बहुत स्ट्रांग है, रेजिस्टेंस स्ट्रांग नहीं है। और यहाँ पे सपोर्ट काफ़ी स्ट्रांग था जिस, और मैंने बनाया भी था ब्लैक से सपोर्ट, इसीलिए।
और तो यहाँ पे अब क्या किया जा सकता है तो मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले स्टॉप लॉस के बारे में। तो यहाँ पे देखो स्टॉप लॉस कहाँ लगेगा, आपको पता है यार कप एंड हैंडल पैटर्न का स्टॉप लॉस कहाँ लगता है, खुद से पूछो। यहाँ पे हैंडल का जो विक होता है, मतलब हैंडल का जो लोएस्ट पॉइंट होता है वहाँ <clears throat> सॉरी वहाँ पे स्टॉप लॉस लगता है। तो स्टॉप लॉस आपका कहाँ रहेगा, 756 के आसपास स्टॉप लॉस रहेगा। और यहाँ पे टारगेट के बारे में बात कर लेता है, फिर एक बार स्टॉप लॉस पे आऊंगा, ठीक है। तो टारगेट यहाँ पे देखो, टारगेट कैसे मेजर करता है खुद से पूछो। टारगेट यहाँ से यहाँ तक जो हाई तक होता है वहां तक हम लोग लेते हैं एंड इसी को हम फिर ऊपर लगा देते हैं तो हमारा जो है टारगेट आ जाता है। अब टारगेट देखो कहाँ तक आया, टारगेट आया यहाँ तक, ठीक है। अब ये पॉइंट कौन सा है, अगर मैं एक लाइन यहाँ पे बना देता हूँ, चलो बना देते हैं, ये देखो ये एक लाइन बना दिया, ये कहाँ पे आया, ये एग्जैक्ट मतलब या फिर कह सकते हो थोड़ा सा ऊपर, ये ऑल टाइम हाई के थोड़ा सा ऊपर आया, ठीक है। तो यार मैं काम करता हूँ, ऑल टाइम हाई से थोड़ा सा ऊपर नहीं लेंगे, ऑल टाइम हाई पर ही ले लेते हैं, ठीक है। ये देखो अगर ये पैटर्न बनता है तो ये ब्लैक लाइन तक आएगा, मैं इसे डॉटेड कर लेता हूँ, आपको थोड़ा डिफ्रेंशिएट कर पाओगे आप। ये ब्लैक लाइन तक आएगा। अगर ये ऑल टाइम हाई को क्रॉस नहीं करता है, चलो मान लिया ऑल टाइम हाई को क्रॉस नहीं करता है, उससे पहले ये नीचे आने लगता है, तो यहाँ तक तो जाएगा ऑल टाइम हाई तक। तो ऑल टाइम हाई तक अगर जाएगा तो 12.33% मतलब अराउंड आप कह लो 13% आपके ऊपर नीचे करके बन जाएंगे। तो यहाँ पे ऑल टाइम हाई तक ये जा सकता है। बीच में दो रेजिस्टेंस है, तो मैंने ये क्यों बताया, क्योंकि ऊपर जाएगा, हो सकता है इससे थोड़ा रेजिस्टेंस खाए एंड फिर से यहाँ पे रिटेस्ट करने आ जाए, आप डरना नहीं, तो फिर ये ऊपर जाएगा, उसके बाद यहाँ पे फिर थोड़ा टाइम स्पेंड करेगा, आप बोलोगे यार एग्जिट कर देते हैं, एग्जिट कर देते हैं, लेकिन आपको आराम से बैठना है। हो सकता है थोड़ा नीचे आ जाए, फिर ये ऊपर जाएगा एंड उसके बाद टारगेट आपका आ जाएगा। तो रेजिस्टेंस का मतलब क्या होता है, वहां पे थोड़ा टाइम करेक्शन हो सकता है, इस तरह से कुछ इस तरह से टाइम स्पेंड कर सकता है, तो आपको उससे डरना नहीं है, ठीक है। अब एक और बात जो आ, मैं सब स्टॉप लॉस के बारे में बता रहा था, अगर आप यहाँ पे देखोगे खासकर इस लाइन को, ठीक है, मतलब पूरा बॉक्स तो एक रेजिस्टेंस का बॉक्स है ही, मतलब लेकिन रेजिस्टेंस और सपोर्ट, लेकिन आप अगर आप इस लाइन को देखोगे तो इस लाइन पे काफी बार जो है प्राइस आकर के गया हुआ है। यहाँ पे देख सकते हो इस लाइन पे प्राइस आया, सॉरी सॉरी ये वाला नहीं है, एक सेकंड, ओके। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस लाइन पे प्राइस प्राइस आया, रेजिस्टेंस खा के ऊपर, सपोर्ट खा के ऊपर चला गया, इस प्राइस पे फिर से आया, रेजिस्टेंस खाया, ब्रेक किया, रेजिस्टेंस लिया, नीचे आ गया। फिर यहाँ पे देखो रेजिस्टेंस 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 ऊपर गया, फिर यहाँ पे ब्रेक किया, रेजिस्टेंस, इसी पॉइंट पे, इसी पॉइंट पे सपोर्ट सपोर्ट, पूरा यहाँ पे एक कंसोलिडेशन का एरिया है, सपोर्ट मतलब लिया गया है, मतलब रेजिस्टेंस सपोर्ट सब कुछ है, पूरा कंसोलिडेशन का एरिया है, मतलब काफी दिन यहाँ पे टाइम स्पेंड हुआ है। और आगे अगर आप बढ़ोगे तो और आगे आप देख सकते हो बाकी। तो यहाँ पे जो है ये जो इसका पॉइंट है, ये पॉइंट काफी स्ट्रॉन्ग कंसोलिडेशन भी है यहाँ पे। तो यहाँ पे जो है अगर प्राइस मान लो स्टॉप लॉस आपका आएगा भी ना, तो स्टॉप लॉस आपका एक बार में नहीं आएगा, मतलब ऐसे ऐसे करके धीरे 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 नीचे आएगा, और नीचे आते आते हो सकता है एक और हैंडल बना दे। मैं ये नहीं कह रहा कि यहाँ पे जो है ये स्टॉप लॉस तक नहीं आएगा, हो सकता है एक और हैंडल बना दे, यहाँ से मुड़ जाए या इसके पहले से ऐसे मुड़ जाए। उसके बाद यहाँ पे अगर आप स्टॉप लॉस रखोगे तो आपका स्टॉप लॉस हिट होना बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि इसके पहले बहुत कंसोलिडेशन है एंड जब भी कंसोलिडेशन होता है उस एरिया में आकर के फिर से मार्केट फंसता है एंड वहीं से सपोर्ट लेता है। क्योंकि कंसोलिडेशन मतलब क्या है आप समझो, आप मान लो एक सड़क है, एक रास्ता है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ है, ठीक है, बहुत भीड़ है, ऐसे ऐसे बहुत भीड़ है। आप सिंगल आ रहे हो, सिंगल आ रहे हो, एंड एक और रास्ता है जहाँ से मान लो आपका दोस्त सिंगल आ रहा है, यहाँ पे थोड़ा सा एक दो लोग खड़े हुए हैं। अब अगर ये जाएगा तो सीधा पार हो जाएगा या थोड़ा सा रुक करके ऐसे जाएगा, एंड अगर ये जाएगा तो इतना भीड़ है यहाँ पे ये जा ही नहीं पाएगा, तो वापस ये मुड़ जाएगा। तो वही बात यहाँ पर भी होती है कि बहुत जहाँ भीड़ होता है, जहाँ बहुत कैंडल्स होते हैं, वहाँ एक बहुत अच्छा सपोर्ट या रेजिस्टेंस जो कह लो, ऊपर से आता है तो सपोर्ट, नीचे से आता है तो रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस बन जाएगा एंड एज रिजल्ट ये क्या होगा आपको पता ही है। बाकी यहाँ पे जो है ऊपर ब्रेक करता है तो आप एक ट्रेड ले सकते हो, बाकी कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है। लॉन्ग जाना है, शॉर्ट जाना है, जो जाना है आप जा सकते हो। एंड नीचे आएगा तो फिर एवरेज डाउन। हाँ, एक और चीज़ इंपॉर्टेंट, लॉन्ग वालों के लिए इंपॉर्टेंट है, जो लॉन्ग पे जाना चाहते हैं, मतलब लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहते हैं, लॉन्ग पोजीशन ही यहाँ पे बनाना है वैसे तो, जो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहते हैं, जो शॉर्ट टर्म के लिए होल्ड करना चाहते हैं स्टॉप लॉस ये रहा। जो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहते हैं, क्या ये स्टॉप लॉस है? तो बिल्कुल नहीं। जो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करेंगे, अगर यहाँ तक आएगा और बाई करना, और नीचे आएगा इन लेवल्स पे अगर आ गया, चांस तो बहुत कम है, अगर आ गया तो फिर से आप बाई करोगे। तो ये चीज़ है, मतलब स्टैगर्ड बाइंग करोगे। बाकी रिकमेंडेशन नहीं है बाइंग करने का, मैं बार बार बता रहा हूँ, अपना बात जो मैं खुद करने वाला हूँ वो मैं आपको बता रहा हूँ। एंड बस गाइज यही था, आपको समझ में आ गया होगा मैंने जो भी बताया। बहुत चीज़ें मैंने बताई टेक्निकल के बारे में, आपको समझ में आया होगा। थोड़ा डिटेल वीडियो हो गया अराउंड, ओके सो चौदह मिनट का वीडियो हो चुका है। एंड करते हैं वीडियो को। अगर इस वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। काफ़ी लेट से वीडियो आ रहा है बट यार कल सुबह फिर से आठ बजे वीडियो आ जाएगा, टाइमली टेंशन मत लो। एंड करते हैं वीडियो को and bye bye, thanks for watching.